जब इंसान नशे में, अंधेरे में कर्म करता है, बिना विचारे कर्म करता है, तो ज़रूर उससे गलतियां होती हैं। लेकिन जब हम जागृत होके चलते हैं, होश में रहते हैं, बेहोशियों में नहीं जियो। हमारी आदत है बेहोशियों में जीने की, अंधाधुंध चलते हैं, जो मुंह में आया बोल दिया, जैसा आया कर्म कर लिया, तो ऐसे में दिक्कत हो जाती है। पर जो जागरूक होके जीता है, बोले तो विचार कर, चले तो विचार कर, खाए तो विचार कर, सोए तो विचार कर, जब विचार तुम्हारे साथ होगा तो फिर तुमसे भूलें नहीं होंगी। भूल होने से पहले सतर्क हो जाओगे, जागृत हो जाओगे। पर अगर ऐसे ही चलोगे अंधेरे में, नशे में, तो वाकई में बहुत मुश्किल हो जाएगा जीवन। हम लोग सोचते हैं कि हमें पहले होश क्यों नहीं आता, क्योंकि हम होश में रहते ही नहीं हैं। रोज़ तो आपको कहा जाता है बत्तीस बार सोच के बोलो। भाई बत्तीस दांत के अंदर भगवान ने एक ज़बान को रखा, तो आप बत्तीस बार सोचो फिर बोलो। पर बत्तीस तो बड़ा दूर है, एक बार भी तो नहीं सोचते। उस समय जब उद्वेग आता है तो जैसा अंदर आता है हम बोल पड़ते हैं, जैसा अंदर ख्याल आता है हम बात कर देते हैं, एक बार भी नहीं सोचते ना। अगर एक बार भी विचार करेंगे तो हम बच जाएंगे गलत बोलने से। कर्म करने से पहले अगर सोचेंगे क्या ये कर्म साधक का है, क्या ये जिज्ञासु का लक्षण है, क्या ये एक अच्छे व्यक्ति को शोभा देगा, अगर एक बार भी विचार कर लोगे तो गलत कर्म से बच जाओगे। फंसते हम वहां पर हैं जहां हमारे पास विचार नहीं है। जो व्यक्ति होशपूर्वक कार्य नहीं करेगा, बेहोशी में तो काम खराब है, अब नशे में तो किसी से जायदाद भी लिखवा लो, लेकिन जब नशा टूटेगा फिर तो हल्ला मचाएगा। तो हम भी जब होश में रहेंगे, ये जन्मों की बेहोशियां, जन्मों की नींद, गुरु कहता है इसको तोड़ो, जन्म जन्म की नींद तोड़ो और जागृत होके जियो। और जो व्यक्ति ज्ञान सुनता है, जागृत होता है, वही अपने पर बातों को सहन भी कर पाता है। काट कूट धरती सहे, खाद खोद धरती सहे, काट कूट वन राय। कटुक वचन भी संत सहे, औरों से सहा ना जाए। हम कभी-कभी सोचते हैं कि हम क्यों सहन करें, हम कितना सहन करें, लेकिन जब ज्ञान सुन के होश आता है तो एक बात समझ आती है, प्रारब्ध का फेर है, कोई कोई बात नहीं, हम अपने को तैयार करते हैं, प्रारब्ध की हर बात को स्वीकार करते हैं और हंसी खुशी सब सहन कर जाते हैं। नजरिया बदल जाता है ना। अदरवाइज हमारा मन दूसरों को भी ब्लेम करता रहता है, इसको ऐसे नहीं करना चाहिए, ये ऐसे क्यों करता है, ये ऐसी बात क्यों करता है, वो वैसी बात क्यों करता है। हमारे अपने अंदर बहुत शिकायतें होती हैं, एक्सपेक्टेंसीज होती हैं, लेकिन एक्सपेक्ट करना तो बंद करना पड़ेगा, क्योंकि घूम फिर के कहानी एक है कि अपने ही कोई प्रारब्ध कर्मों में दोष किए हुए हैं, वही तो सामने आ रहे हैं ना, नहीं तो हमारे सामने ही ऐसी सिचुएशंस क्यों आती। जरूरी बात है हमारा ही कुछ किया धरा सामने आ रहा है, पर अब जब अपना किया हुआ भी सामने आता है, मन क्या करता है तुम्हारा, वो उसको सहना तो चाहता है, पर वो सोचता है साथ साथ सारे सहन करें। सारे तो सहन नहीं कर पाएंगे उसको, और क्यों करेंगे? अगर स्कूल में पेपर तुमने दिया, कम नंबर तुम्हारे आए, तो तुम अकेले ही तो दोबारा उस क्लास में जाओगे, मम्मी थोड़ी चल के बैठेगी, भाई बहन थोड़ी चल के बैठेंगे, पड़ोसी थोड़ी चलेंगे, रिश्तेदार थोड़ी चलेंगे, कोई भी नहीं चलेगा। तुम्हें अकेले ही जाना है और उसी क्लास में जाके दोबारा बैठना है। इतना कर सकते हो, अब पढ़ाई इतनी अच्छी करो कि अगले साल पिछले साल वाला दोष भी मिट जाए। और भी ब्रिलियंट स्टूडेंट बनो, दो क्लासों के इम्तिहान इकट्ठे दे दो, जी जान से लग जाओ, दोबारा अपने साथियों के साथ क्लास में पहुंच जाओगे। लेकिन ये सारा पुरुषार्थ तुम्हारा अकेले का होगा, ये सारा पुरुषार्थ तुम्हारा अपना होगा, किसी दूसरे से तुम उम्मीद नहीं रखोगे। ऐसे जीवन में भी जो जो प्रारब्ध कर्म हैं, नेचुरल है, कर्मों की पूंजी से प्रारब्ध बनी है। ये प्रारब्ध कहां से आई है शरीर की? जो पिछले किए हुए कर्म हैं उनसे तुम्हें कुछ कर्म प्रारब्ध में मिले।
अब उस प्रारब्ध में दुख भी हैं, सुख भी हैं, मिला जुला सा हिसाब किताब है। हो सकता है कड़वे बीज ज्यादा बोए हों तो दुख ज्यादा हैं, अच्छे बीज कम बोए हों सुख कम है। पर ज्ञान क्या कहता है, अगर हम अपने को ज्ञान से थोड़ा बना लें तो इसके प्रभाव से बचा जा सकता है। भोगे बिन छूटे नहीं, कर्म गति अति बलवान। पर एक फर्क है, समझो किसी ने तुम्हें डंडा मारना है पीठ पे, प्रारब्ध का डंडा पड़ना है तुम्हें, निराकार परमात्मा ने लाठी मारनी है तुम्हें, पर तेरे को लाठी पड़े बीच में हम तकिया लगा दें, लाठी तो पड़ेगी पर अब दर्द नहीं होगा क्योंकि हमने तकिया डाल दिया। ऐसे जब ज्ञान से आप अपने एटीट्यूड्स में चेंज लाते हो तो प्रारब्ध की लाठी तो भाई आएगी, उससे तो कोई छुड़ा नहीं पाएगा, लेकिन ज्ञान उसका प्रभाव कम कर सकता है। अब क्या होता है, थोड़ा सा अपनी लिविंग पे ध्यान देना होता है, थोड़ा सा कंडीशंस को टैकल करना होता है, थोड़ा सा बातों को सहन करना होता है। ये चीजें सीखनी पड़ेंगी। हम ये जानते हैं पेशेंस आप ज्यादा रखते हो, कोई शक नहीं इसमें, लेकिन जो ऑब्जर्वेशन का पार्ट है वो छूट जाता है। जैसे स्कूल में टीचर ने बच्चों को बोला आज तुम्हारे दो टेस्ट होंगे, एक ऑब्जर्वेशन का एक पेशेंस का। बच्चों ने कहा ठीक है, और टेस्ट बड़ा आसान था। एक घोल रखा हुआ था टीचर ने, उसमें उंगली डाल के मुंह में डाल ली। बच्चों को लगा बड़ा आसान टेस्ट है, सबने उंगली डाली घोल में और मुंह में डाल ली। बड़ा कड़वा घोल पर सारे बच्चे सह गए। पांच मिनट बाद टीचर ने उंगली निकाली, बच्चों ने भी निकाल ली। टीचर कहता है एक टेस्ट में तुम सारे पास पेशेंस में, दूसरे में सारे फेल। बच्चे बोले अभी तो एक ही इम्तिहान हुआ। बोला नहीं दोनों हो गए। ऑब्जर्वेशन में सारे फेल हो गए। मैंने घोल में उंगली ये वाली डाली, मुंह में ये वाली डाली, तुमने वही उंगली घोल में डाली, वही मुंह में डाल ली। ऑब्जर्वेशन में फेल हो गए, पेशेंस में पास हो, कड़वा घोल मुंह में रख के तुम पड़े रहे।
अब क्या होता है, हम पेशेंस टेस्ट में तो पास दुनिया में भी हो जाते हैं, नो डाउट। हम नहीं कहते तुम गलत बात करते हो, तुम बहुत सह रहे होगे, मेंटली भी सहते हो, फिजिकली भी सहते हो, बहुत सहते हो। पर अगर ऑब्जर्वेशन सही होता तो इतनी पेशेंस चाहिए ही नहीं थी। ये मजा देखा तुमने? अगर बच्चे ऑब्जर्व राइट कर लेते तो इतना सहने की नौबत ना आती ना। हमने गुरु के नजरिए अगर ठीक पकड़ लिए होते, हमें इतना सहना ना पड़ता। हम ज्यादा सहते क्यों हैं? क्योंकि आचरण में कहीं कहीं कमियां, खोट, ये चीजें हैं अभी, उनको दूर करना पड़ेगा। आप कितना ही किसी की आर्थिक मदद कर लो, पर आपसे शारीरिक मदद की भी आशा रखी जाती है। इस बात को भी समझो। कभी-कभी क्या होता है, हम लोग बाहर से तो जो हमसे बन पड़ता है हम कर लेते हैं, लेकिन एक्चुअली हमसे क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है वो पार्ट हम भूल जाते हैं, उसको भी करना पड़ेगा। कहीं-कहीं शारीरिक श्रम का अभाव है, कहीं-कहीं वाणी में दोष है, कहीं-कहीं उद्वेग हैं, कहीं-कहीं हमारे व्यवहार में खोट आ जाते हैं। तो जब तक हम उन चीजों को समझेंगे नहीं और वो दोष निवृत्त नहीं करेंगे, बात नहीं बनेगी। समझो कभी हमसे कंसर्न्ड ही कोई बात कर रहा है, हैव पेशेंस। हमारे दिमाग में क्या आ जाता है, मेरी तो मैं जानता हूं, इसको क्या पता, ये ऐसे बातें कर रहा। हम सुनने से पहले बोल पड़ते हैं, सामने वाले की बात भी पूरी नहीं हुई, हमने बात काट दी, हम बोल पड़े। बोले भी ऐसा कि अगला तो रख रहा है मेरे से कंसर्न और मैं उसी को गंदा कह रहा हूं, गलत कह रहा हूं, बिगाड़ हो जाएगा, पक्का पक्का बिगाड़ हो जाएगा। क्या होना चाहिए? पेशेंस से हम बात सुने। मेरे कंसर्न में ही कोई कह रहा है, अच्छी बात ही कह रहा है, बड़ा धीरज रख के बात को आराम से सुनो। और कभी ना कैच कर पा रहे हो ना, प्यार से कहो आप लोग सही कह रहे हैं, पर शायद इस समय मेरा माइंड इतना डिस्टर्ब है, मुझे आपकी बात कैच नहीं हो पा रही, कल बात करें, थोड़ा रिलैक्स होके बात करें, अभी थोड़ा छोड़ दें बात को, मूड नॉर्मल हो जाए।
टैकल करने का तरीका सिचुएशंस को। तुम एक बात फील करो, तुम्हें हमारे पास आके अच्छा क्यों लगता है? हम तुम्हारी नस जानते हैं और हम वैसे टैकल करते हैं। तुम्हें फील होता ही मुझे समझते हैं। अगर तेरी बात पूरी होने से पहले हम तीर चला दें, तुम बोलोगे इनको भी नहीं समझ आती, ये नहीं समझते मुझे, मेरी बात को कोई कोई नहीं समझता मुझे। पर एक विश्वास आता है यहां आके कि आप मेरी बात समझते हो। वे ऑफ टैकलिंग हो गया ना। हालांकि मुझे पता है कि तुम्हें समझना है, मुझे तुम्हें नहीं समझना, पर अगर मैं ये धीरज तोड़ दूं और तुम्हें मौका ही ना दूं बात करने का, तो तुम विश्वास नहीं जमा पाओगे। और जब तक तुम अपनी ना कहोगे, खाली ना होगे, तब तक मेरी बात कहने का कोई अर्थ ही नहीं है, तुम्हारे अंदर घुसेगी नहीं। भाई पतीला पहले पानी से भरा पड़ा है, ऊपर हमने दूध डाल दिया तो बाहर ही बहने वाला है ना, क्या होगा उससे? फायदा तो कोई होगा नहीं, वो बाहर ही निकल जाएगा सारा दूध। बेस्ट क्या है? पानी को पहले बहने दें, पतीला खाली होने दें। अगर कोई व्यक्ति हमसे कंसर्न्ड होता है ना, वो ये एक्सपेक्ट करता है कि हम उसको पेशेंस से सुने, वो सही है या गलत है, हम उसको काटें ना। वो ये एक्सपेक्ट करता है हमसे। वो अपनी बात जो कह रहा है वो चाहता है कि हम उसको रिसीव कर लें, ये फैसला बाद में करें सही या गलत का। तो ऐसी कुछ कुछ बातें आती हैं सामने जिनको टैकल करना आना चाहिए। हमारे इर्द गिर्द का माहौल क्यों खराब होता है? क्योंकि हमारे अंदर कुत्ते, एक कुत्ते जितनी भी समझ नहीं, जो जगह साफ करके बैठता है। हम मन के भाव साफ नहीं करते, वाणी के दोष निवृत्त नहीं करते। जब तक हम इन चीजों की सफाई ना करेंगे, हमारे आसपास का वातावरण साफ होने वाला नहीं है। देखो, एक एज होती है, हम बच्चे होके कहते हैं हमारे पेरेंट्स हमें समझें, है ना। एक एज ऐसी भी आती है जहां पेरेंट्स चाहते हैं बच्चे हमें समझें।
ये वाला पार्ट बच्चों से मिस हो जाता है। उनको ये तो पता है हमने सारा बचपन सारी जवानी माँ बाप की सुनी, पर वो एक पार्ट मिस कर गए कि जब बच्चों के सुनने का समय है पेरेंट्स को, उस समय बच्चे अपनी चलाते हैं, सुनते नहीं हैं, समझदारी नहीं रखते हैं, लगता है नहीं हमें समझ ज्यादा है। एक्चुअली दीवार का झुकाव होता है किसी तरफ, हमारे मन का ना झुकाव होता है किसी तरफ। अगर कभी किसी को सुनना हो, हमेशा पक्षपात रहित होके सुनो। अपने मन में कुछ रख के अगर तुम यहां भी आओगे ना, मेरी बात तुम्हें रिसीव नहीं होगी। मन में उत्तर रख के अगर मेरे से प्रश्न करोगे, तुम कभी संतुष्ट नहीं हो पाओगे। कभी भी किसी की बात सुनो, अपना दिमाग खाली करके सुनो। हम अंदर अपनी बात रखे रहते हैं, सामने वाले को सुनना मजबूरी होती है, इतनी देर में भिड़ंत हो जाती है, हो गई टक्कर। क्यों हुई टक्कर? क्योंकि दिमाग में कुछ रखा हुआ है। थोड़ी देर के लिए दिमाग से अपनी बात निकाल दो, अपना एटीट्यूड एक साइड कर दो, अब सुनो सामने वाले को, आराम से सुनो, सुन पाओगे, समझ पाओगे। और जब किसी का कंसर्न फील करोगे ना, क्या होता है, कभी किसी की बात को हम चाहे ना एक्सेप्ट करें, पर अगर उसके कंसर्न को एक्सेप्ट कर लेते हैं, अगला सेटिस्फाई हो जाता है कि इन्होंने ये समझा कि मैं इनका हितैषी हूं, मेरी बात को समझा इसने। ये एक सोचने जैसी बात है। घरों में भी जहां रहते हो, पति के साथ, घर वालों के साथ, ये बात एक समझने जैसी है। जिनके बीच हम रह रहे हैं, ऑफ कोर्स वो लोग हमारे लिए कंसर्न्ड हैं, हम कम से कम उनका कंसर्न तो फील कर लें। हम लोग ऐसा रिएक्शन देते हैं, अगलों को लगता है ये तो हमारा प्यार भी नहीं समझ पा रहे, हमारा जो इनके प्रति रवैया है, लगाव है, हम जो इनका भला चाहते हैं, ये तो वो भी नहीं समझ पा रहे हमें। हर एक का कंसर्न फील करना आए, जरूर आना चाहिए। तुमने टीवी में एक ऐड देखा होगा, मैंने तो उस दिन पहली बार देखा गौर से, शायद आती होगी पहले भी। वो सर्फ एक्सेल की दस रुपए की पाउच की एक आ रही है ऐड। बच्चा दादी के साथ सब्जी मार्केट जाता है, दादी पैसे निकालने लगती है, दस का नोट दुकान के नीचे चला जाता है। बच्चा नीचे घुस के वो दस का नोट निकाल के देता है, दादी आपके पैसे, और उसके कपड़े हो गए गंदे।
दादी फटाफट साफ करती है, कोई बात नहीं, इस दस रुपए के सर्फ एक्सेल से सारे दाग चले जाएंगे। वो तो चलो सर्फ की एड है, पर गौर से देखा मैंने, पता नहीं उन्होंने बनाया ऐसा या जो ऐड कर रही है लेडी कोई इतनी रियल फीलिंग आई। आप उसका फेस देखो, ऐसे लगता है बच्चे का वो कंसर्न देख के खुश हो गई है वो। वो नहीं कह रही कपड़े गंदे कर लिए, मैं अपने आप उठा लेती, फलान कर लिया, पर उसके फेस की दमक बता रही है पोता उसके लिए कितना वैल्यूएबल है जो दस रुपए निकाल के ला रहा है उसके। सीखने वाली चीज है कि अगर किसी का कंसर्न फील कर लिया ना, दाग सारे धुल जाएंगे। फील करो। क्या होता है कई बार कोई हमारे लिए बहुत कंसर्न्ड है, प्यार है उनका, अपनापन है, लेकिन मेरा हमेशा ये एटीट्यूड कि ये तो है ही गलत, ये तो बोलता ही ऐसे है, इसको क्या पता, वो चीज कभी-कभी अगले को हर्ट कर जाती है। ऑब्वियस है कोई अपना विचार थोप नहीं सकता किसी पर, फैक्ट है ये तो। लेकिन किसी को फील कर लेना, किसी का कंसर्न फील कर लेना, ये भी तो हमें आना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा दोष हो जाता है हमसे, हम किसी का कंसर्न नहीं समझ पाते। और अगर कंसर्न समझ में आ जाए, बात तो पीछे रह जाती है, अगला इतने से ही संतुष्ट हो जाता है कि इसने मेरा कंसर्न समझा। दादी की मेहनत बढ़ गई, कपड़े धोएगी घर जाके, पर वो बड़ी खुश है, पोता कंसर्न्ड है मेरे पैसों के लिए, मेरे लिए, मैं घर जाके परेशान होती, मेरा नोट गिर गया, खुश हो गई। फील कर पाना, किसी की फीलिंग को फील कर पाना, ये भी इंसान के अंदर गुण होना चाहिए। ज्यादातर हम अपनी फीलिंग्स को वैल्यू देते हैं, दूसरों के सिर्फ शब्दों को समझते हैं, फीलिंग्स को नहीं समझते, और यहीं से झगड़े खड़े होते हैं। अगर आप अगले की फीलिंग की वैल्यू करो, वर्ड्स तो पीछे हैं, अगला कौन सी फीलिंग में आके बात कर रहा है, वो आपको क्या कहना चाहता है, क्या समझाना चाहता है, क्या विचार देना चाहता है, अगर आप इतनी सी बात को फील कर लो, तो आपका लहजा बदल जाएगा, अगले की बात को रिसीव करने का ढंग बदल जाएगा, आपका अगले के प्रति जो प्यार का भाव पैदा होगा वो कभी रिश्तों को कमजोर नहीं होने देगा। ये चीज महसूस करो। टैकल करने के लिए फील करना जरूरी है। आज अगर हम आप बच्चा होता है आपका, अभी समझो सुबह से तुम आए इधर, शाम को घर जाओगे, अब बच्चा नानी दादी जिसके पास भी क्रच में कहीं भी छोड़ा है, शाम को जाते ही आप सबसे पहले कहां लपकोगे? बच्चा आपकी तरफ लपकेगा। आप ये नहीं कहोगे परे मर, सुबह से थक के आई हूं, ठहर जा थोड़ी देर। नहीं, बच्चे की फीलिंग समझ रहे हो, ये सुबह से बिछड़ा है ना, वॉशरूम भी जाना होगा ना, नहीं जाओगे, पहले दो मिनट बच्चे को हक करोगे, गोदी उठाओगे, प्यार करोगे, फिर उसको बोलोगे अच्छा बच्चे दो मिनट रुक, मैं आई, मेरे को वॉशरूम जाने दे। उसको नहीं पता वॉशरूम क्या होता है, उसको नहीं पता तुम्हें कहां जाना है। तुम बताओगे बच्चा बैठ जाएगा दो मिनट, फिर तुम होके आओगे और दोनों फिर इकट्ठे बैठ जाओगे। क्या हुआ? ये फीलिंग्स एक्सचेंज हुई। बच्चा कह ही नहीं सकता मम्मी मैं उदास, आप कहां गई थी सुबह से, पर उसका लपकना आपको बता देगा ये उदास। क्या हुआ ये? आप बच्चे की फीलिंग को कैच कर गए। बच्चे को जब आप मिल के बिठा के दो मिनट गए कह के, बच्चा आपकी फीलिंग समझ गया कि मम्मी यहीं कहीं ये दरवाजा बंद हुआ है ना, इसी यहीं घुसी है, अभी अभी आ जाएगी। क्या हुआ ये? जैसे अपने बच्चे की फीलिंग समझ गए आप, पता नहीं बड़ों की इर्द गिर्द वालों की फीलिंग समझने में क्यों तकलीफ आती है। उस फीलिंग को फील कर जाओ, आपको उनका भी प्यार समझ आएगा। ये जो मन बोलता है ना, किसी का मेरे से प्यार नहीं, मेरा किसी से प्यार नहीं, क्यों है ये? यहां बंजर भूमि है, इतनी भूमि बंजर बना ली है कि यहां प्यार के फूल ही नहीं खिल रहे अब। क्यों बन गई है बंजर भूमि? क्योंकि आपने किसी की फीलिंग को ना समझते हुए अपनी फीलिंग्स को मार डाला। जब हम देखते हैं हमको सामने से नहीं मिल रहा तो हम भी अंदर से प्यार मार डालते हैं उसके प्रति। प्रेम देवता सुखा दिया अंदर का।
और प्रेम बिना जीवन बहुत सुना है। प्रेम तो जहां बैठो प्रेम की दुनिया तो बनानी पड़ती है भाई। एक ट्रेन में भी सफर करना हो आपको, लंबा सफर हो समझो, ये तो अब चली एक्सप्रेस ट्रेन्स वगैरह, पहले लंबे सफर होते थे, दो दो रातें डेढ़ दिन लगा जा रहा है ट्रेन में। तो ये जो ऊपर नीचे वाले नीचे ही आ बैठते थे, समझो हमारी लोअर बर्थ हैं, ऊपर वाले नीचे आएंगे, हमारी अपर बर्थ हैं तो ऊपर टंगे नहीं रहेंगे, नीचे आके बैठेंगे। क्या करते थे? प्यार बना लेते थे, तो दो दिन का सफर सौखे कट जाते थे। होता था नहीं होता था? बॉम्बे जाओ तीन तीन दिन लगते थे। और ये थे नहीं तब ये फ्लास्क वगैरह, ट्रेन में भी सुराही ले जाते थे। अब ज्यादा जने तो पानी कैसे पिए, ना बिस्लेरी ना कुछ, क्या करें, सुराही ले जाएं। अगर किसी स्टेशन पे अपनी सुराही भरी ना, दूसरों को भी चाहिए पानी, उसको बोलते थे आ जाओ आ जाओ खिड़की से, गेट पे पकड़ाओ, मेरी सुराही आप ले जाओ, आपकी मैं भर के आया पीछे से। खाना खाने बैठते थे, आ जाओ जी आ जाओ आप भी खा लो, करते थे शेयर। शेयर केयर किसका रूप था? प्यार का रूप था। प्रेम तो बनाना पड़ता है। अपने मन में अगर ये फीलिंग्स ले आओगे ना, और कि मैं किसी को मेरे से प्यार नहीं, मेरा किसी से प्यार नहीं, ये फीलिंग्स ले आओगे, उसके बाद क्या बोलते हो? सच में मर जाने को मन करता है। सच बात है, प्यार के बिना तो मौत ही है जीवन में। प्यार खत्म नहीं करना अंदर से, प्यार सुखा दोगे तो जीवन सूख जाएगा, प्यार की भावनाएं मिटा दोगे तो जीने से नफरत हो जाएगी तुम्हें। ऐसा गलत काम नहीं करना। प्रेम को प्रकट करना है, प्रेम को बना के रखना है, प्रेम की भावनाओं में रहना है। मरा क्यों प्रेम, बेहोश क्यों हो गया है प्रेम? क्योंकि तुमने किसी को समझा नहीं। देखो, जितना हम स्वार्थ में रहेंगे उतना हमारे लिए किसी के प्यार को समझना कठिन हो जाएगा। निष्पक्ष होके कोशिश करो किसी का प्यार समझने की, किसी की फीलिंग समझने की, तो तुम्हारे अंदर भी प्यार का झरना जरूर बहेगा।
एक शिष्य आया था एक बार गुरु के पास, गुरुजी ज्ञान सुनने आया हूं। गुरुजी बोलते हैं, बेटा तेरा प्यार किससे है? प्यार, प्यार शब्द से मुझे बड़ी नफरत है गुरुजी, कोई प्यार व्यार नहीं मेरा किसी से। गुरु ने हाथ जोड़ के बोला, बेटे यहां से भी जाओ, कोई ज्ञान नहीं तेरे लिए। आप कमाल करते हो, ज्ञान का प्यार से क्या वास्ता? बोला, अगर तेरे अंदर प्यार का एहसास होता तो मैं कहता भाई जैसा प्यार तेरा वहां पर है वैसा भगवान से कर ले। तू कहता बेटे से प्यार है, मां से प्यार है, मैं कहता वैसा ही प्यार भगवान से कर, पर तेरे पास तो प्यार ही नहीं है, तो मैं क्या समझाऊं तुझे। इसीलिए अंदर प्रेम को जीवित रखना जरूरी है। अगर सबके लिए प्रेम मरेगा तो मेरे अपने जीवन के लिए भी मेरा प्यार मर जाएगा अंदर, फिर मैं जी के क्या करूंगा? सच बात है, अगर प्यार ना हो तो जी के क्या करें, किसके लिए जिए? आज ज्ञानी का भी सब काम उतर गया, निश्चय में आ गया, मंजिल पे पहुंच गया, आप किसके लिए जिए? फिर गुरु ने ये कार्य दे दिया, इनके लिए जियो। नहीं तो अकेले बैठ के सोचते क्या करना जी के, जगत तो है ही मिथ्या, शरीर भी मिथ्या, इसने एक दिन मर ही जाना है, डिप्रेशन हो जाता। लग गए कार्य में, तुम सबके प्यार में जीते हैं, तुम सबकी खुशी के लिए जीते हैं। तुम बोलते हैं हमारे पास आओ, चलो तुम्हारे प्यार में आ जाते हैं। तुम कहते हो हरिद्वार चलो, चलो सबके साथ चलते हैं। तुम कहते हो गाओ, चलो तुम सबके लिए गाते हैं। प्यार में जी रहे हैं ना, वरना ब्रह्मज्ञानी भी क्या करे दुनिया में। कृष्ण प्रेम में जिए, गोपियों के प्यार में जिए, उद्धव के प्यार में जिए, सुदामा के प्यार में जिए। प्रेम तो जीवन का महामंत्र है। तुम अजीब बात करते हो, कहते हो प्रेम मार डाला है मैंने अंदर से, तो जीवन का उद्देश्य क्या रह जाएगा? जिंदगी तो प्यार में जी जाती है, भगवान से भी प्यार होता है। तुम यहां भी रोज क्या करने आओगे? चलो ज्ञान कितने दिन सुनने आ जाओगे? दो दिन, चार दिन कथा सुनना है। पर अगर यहां भी प्रेम हो जाता है तो अपने आप आकर्षण होता है। जाए वाणी से भी प्यार हो गया तुम्हें, ज्ञान अच्छा लग रहा है, समझ आ रही है, सुन के अपने को बदल रहे हो, वाणी से भी प्रेम हो गया। अब मन कहता है हाँ चलें, टाइम हो गया चलें, इंतजार होता है। प्रेम तो हर जगह जरूरी है।
प्रेम के सिवाय तो जिया ही नहीं जा सकता। प्रेम सहत जीना है, सबके लिए मन में प्रेम की भावना लानी है। ये नहीं कि कोई मेरे को पूछे तो प्यार, नहीं पूछे तो नहीं प्यार। बुद्ध के मुंह पे थूक दिया किसी ने, बाद में वही पछताया, मैंने आपका प्यार खो दिया। कहता है नहीं, मैं इसलिए थोड़ी प्यार करता था कि तूने थूका नहीं था, मेरा प्यार अभी भी वही है तेरे लिए। महापुरुषों के जीवन की इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं, हमारे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। हम कितना अपने ईगो में आ जाते हैं, अपने स्वार्थों में आ जाते हैं। सच्चाई ये है, हम किसी की फीलिंग को फील नहीं कर पाते, इस चक्कर में हम प्यार गवाते हैं। अगर आपसे पूछूं ना, प्यार खत्म होने का क्या कारण है? इसने ऐसे कहा, इसने ऐसे कहा, इसने ये किया, इसने ये किया, यही ना। मतलब आपका प्यार इसीलिए था क्योंकि उसने ऐसा कहा नहीं था। बस आपका प्यार इसलिए था क्योंकि उसने ऐसा किया नहीं था। बस यही प्यार का अर्थ ही इतना रह गया प्यार का। ठूठ लगी सैड़ी भगी, जरा सी बात हुई नहीं, बरसों की सहेली भाग गई। बस प्यार का आधार यही है कि एक शब्द के कारण प्यार टूट गया, एक कर्म कोई किसी से हो गया तो प्यार टूट गया। इतना कच्चा प्यार, इतना छोटा प्यार। अरे प्यार में ही तो दिल बड़ी होती है, प्यार में ही तो इंसान माफी दे पाता है, प्यार में ही तो अंदर लगता है कि लीव it. प्यार की तो महिमा ही यही है। आज अपने बच्चे से प्यार है, छोटे बच्चे को उठाओ मुंह पे चांटा ही मार देता है। किसी मां ने बच्चे को पलट के चांटा नहीं मारा, प्यार है ना। सौ भूले माफ कर देते हो, प्यार है। पता नहीं, और खुद छोटे थे, वही मां मारती थी, उसी की गोद में जाके चुप होते थे। ये पता नहीं बड़े होके कौन सी ईगो आ जाती है। वही मां बाप दुश्मन हो गए, वही भाई बहन अब अच्छे नहीं लगते, वही ससुराल में लोग अच्छे नहीं लगते। क्यों इतनी फीलिंग्स आ गई हैं ईगो के अंदर? क्यों हर चीज को स्वार्थ से तौलते हो? क्यों हर चीज के पीछे नए अर्थ लगाते हो? अगर ये काम छोड़ दो, प्यार का भाव बन सकता है ना।
आज हम बात कर रहे हैं, तुम्हें बुरी नहीं लगेगी, खुश होगे। आपने ना मुझे खुश कर दिया, आपने मेरे अंदर का कचरा निकाल दिया। कब? जब तुमने मुझे अंडरस्टैंड किया। और अगर तुम ये सोचते ले भाई पहले SATSANG बुला लिया फिर कूट दिया मुझे, तो तुम कल से आओगे नहीं। मुझे भी समझोगे तो आओगे ना, शुक्राना मानोगे, आपने मुझे हल्का कर दिया, आपने, मैं तो कल चैन की नींद सोया। कैसे सोया? तुम, हमने तुम्हें समझा तो तुमने भी हमारी बात को समझा होगा, तभी शांति पड़ी होगी ना। तो एक तरीका है जीने का, सबकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट करो। फीलिंग्स हैं सबकी, ऐसे नहीं कि अंधाधुंध जिए जाओ। सबकी फीलिंग्स रिस्पेक्टेबल हैं, रिस्पेक्ट करो। कभी कोई व्यक्ति उद्वेग में आता है, उसकी मजबूरी समझो, समझनी पड़ती है। घर में बड़े लोग होते हैं, अब ज्यों-ज्यों एज बढ़ती है ना, तो उनका खान पान रहन सहन सब बदलता है। हम लोग चलो आठ बजे ना खा के नौ बजे भी खाना खा लेंगे, चल जाएगा, पर उनके डाइजेस्टिव सिस्टम अलाउ नहीं करते। वो देर से खाएंगे, परेशान हो जाएंगे, वॉमिटिंग होएगी, तबीयत खराब होगी, तो वो आठ बजे शोर मचाएंगे, खाना दो। अगर आप उनको फील कर लोगे, उनकी प्रॉब्लम को, आपको कभी गुस्सा नहीं आएगा। वरना बस हमारे घर तो जी कर्फ्यू लग गया, ये हो गया, वो हो गया, आठ बजे रोटी ना दो, हंगामा। हंगामा कुछ नहीं करते, दो तीन आवाज दे देते हैं, बेटा रोटी नहीं बनाई, बेटा रोटी नहीं बनाई। हंगामा तो किसी ने क्या करना। लेकिन बड़ों को जब हम समझ ही नहीं रहे कि उनकी मजबूरी है, ना खा के भी गुजारा नहीं, उन्होंने दवाइयां खानी है, मजबूरी है उनकी, खाना भी है उन्होंने। देर से खाएंगे वो सारी रात बीमार रहते हैं, भुगतते हैं, तो इसलिए वो कह देते हैं। अब जिस बहू ने ये समझ लिया कि माता पिताजी की मजबूरी है बेचारों की, उसके बाद उसको गुस्सा ही नहीं आएगा। बल्कि मायके जाएगी ना, भाभी भी थोड़ा तिड़पिड़ कर रही हो तो समझा देगी, हमारे घर भी होता है, बड़े लोग हैं ना, डाइजेस्ट नहीं होता उनसे, मैं खुद पौने आठ तैयार कर देती हूं, समझा सकेगी। और नहीं तो अपने मायके भी आके कहेगी सब जगह बुढ़ों का यही हाल है, इन्होंने भी शोर मचा रखा है। आप समझो ना किसी को।
अगर समझ लें हम एक दूसरे को, किसी का बोलना भी बुरा ना लगे। बोलना बुरा क्यों लग जाता है? स्वामी साहब कहते हैं दुनिया में लोग झगड़ते क्यों हैं? क्योंकि एक दूसरे की भाषा नहीं समझते। अरे बोला भाषा तो सब समझते हैं, जो वही तो बोली जाती है। कहते हैं नहीं, एक कहता किस भाव से है, दूसरा समझता कुछ है, और अर्थ तो तीसरा ही निकालता है वो। यूं झगड़े हो जाते हैं। अगर हर बात को बैलेंस्ड माइंड से रिसीव किया जाए, ज्यादा बड़ी बातें नहीं, हो जाता है। It's okay, leave it, बड़े आराम से कहानी चलती है। और खाइयां कहां पर हैं? जहां अंदर प्यार नहीं है, प्यार नहीं है तो अंडरस्टैंडिंग नहीं है, अंडरस्टैंडिंग है तो हम किसी की भावनाओं का आदर नहीं करते, फिर झगड़े ही बच जाते हैं। बाकी प्रेम का अर्थ ही है समझना, एक दूसरे को समझना, रियलाइज करना। ये मत भूलो, अगर घर में एक प्रॉब्लम में है तो बाकी घर डिस्टर्ब नहीं है, सब डिस्टर्ब होते हैं। एक व्यक्ति बीमार हो, हॉस्पिटलाइज हो, सारा घर परेशान होता है। एक व्यक्ति बेड रिडन हो, पूरे घर का एटमॉस्फेयर सीरियस हो जाता है, इफेक्ट आता है ना। एक व्यक्ति पे प्रॉब्लम हो, सारे घर पे होती है वो प्रॉब्लम। देखने में आएगा कि हमने अकेले अपने प्रॉब्लम को लड़ा या कुछ फेस किया। सच्चाई ये है, फ्रंट पे हम रहते हैं, फ्रंट पे अर्जुन है, लेकिन सहन तो सबने किया। द्रौपदी ने भी सहा, बेचारी का चीरहरण हो गया, नहीं सहा उसने। अब युधिष्ठिर ने दाव लगा दिया, भाई पत्नी राज्य, सहन तो सारे घर ने किया उसको। महाभारत खड़ा हुआ जब। ये कभी मत सोचो मैं अकेला फेस कर रहा हूं, नहीं, घर के लोग हमारे किसी ना किसी रूप में हमारे साथ सब कुछ फेस करते हैं।
They have to face. क्यों हमसे जुड़े हुए हैं? वो बेचारे अलग नहीं हो सकते। दिमाग भी चलता रहता है, बाहर दुनिया को भी फेस करना पड़ता है। शायद कभी कभार हमारे जिद, हमारे हठ, इनको भी फेस करना पड़ता है। हम चाहे अपनी जगह ठीक होते हैं, लेकिन अगलों के लिए तो ये भी एक मेजर प्रॉब्लम हो जाती है ना। फील करके देखो। आज समझो तुम्हारे भाई के पास कोई दुख सुख आ जाए, चाहे तुम अपने ससुराल में हो, माँ बाप को कुछ होता है, चाहे तुम अपने ससुराल में हो, ध्यान नहीं लगा रहता, कर कुछ नहीं सकते, पर कितना फड़कते रहते हो। फील करो, फादर बीमार हैं, इलाज नहीं हो पा रहा, ना जीने में ना मरने में, नहीं मेंटली भुगता होगा इन चीजों को। भले कर कुछ नहीं सकते, तुम रोज वहां भी नहीं बैठोगे जाके, रहना अपने घर पड़ेगा, लेकिन वहां रह के भी सारा दिन ध्यान लगा पड़ा है। लड़की ने मायके की प्रॉब्लम ससुराल में रह के साथ भुगती, रोज फोन करके हालचाल ले लिया मां से, भाई से, बहन से, और पूरा दिन उसी चीज में भुगता। अब कहने को तो मां कहेगी तूने क्या देखा, जो फेस किया हमने किया। आप कहोगे आपको क्या लग रहा है, मैं वहां चैन से बैठी थी, मजे से बैठी थी, मेरा अंदर वाला जानता है मैं कितनी परेशान थी। जरूरी नहीं है व्यक्ति सामने शो करके ही फेस करता है। तो ऐसे जैसे हम अपने घर के लोगों को फेस करते हैं, उनकी प्रॉब्लम के साथ हम भी प्रॉब्लम फेस करते हैं। मेरी प्रॉब्लम को भी सब फेस करते हैं घर में। आप देखते हो कम नंबर आपके आते थे, रोटी मां के अंदर नहीं जा रही, मूड खराब, रो रही है। तुम चाहे बस्ता रख के खेलने भाग गए, कम नंबर आए तो आए, फेल हो गए तो हो गए, वो मां बेचारी बैठ के डाइनिंग टेबल पे रो रही है, कंसर्न है, उसकी मूड ऑफ हो गई, परेशान हो गई। क्या हमने इस रवैये से किसी को सुना, देखा, समझा? किसी के अंदर का मेंटल प्रेशर हम फील कर सकते हैं? देखो, मैच्योरिटी इसका नाम है। मैच्योर होना इस चीज के लिए कहा जाता है कि ये हमारी मैच्योरिटी है।
कि हम फील कर पा रहे हैं इन चीजों को। यही तो फर्क है। बचपना क्या है, बच्चे को कुछ पता नहीं चलता। कभी-कभी कुछ बड़े लोगों के लिए हम कह देते हैं इसका बचपना नहीं गया, बचपना है इसके अंदर। कैसा बचपना है कि वो बच्चों की तरह बात-बात पे अड़ जाता है, किसी को समझ नहीं सकता, किसी की फीलिंग नहीं समझ पाता, किसी का वे नहीं समझ पाता। अरे बड़ा बचपना है भाई इसके अंदर। उस बचपने की परिभाषा क्या है? बच्चे जैसी सोच, बच्चे जैसी बुद्धि, अपनी बात कोई रखना बस, समझना कुछ नहीं। एक एज के बाद एक मैच्योरिटी लेवल आ जाना चाहिए। आपके बचपने को कोई स्वीकार नहीं करेगा। लड़कियां मायके में होती हैं, बचपना करती हैं। माँ ये सोचती है ससुराल में जाके तो भाई सबने सीरियस हो जाना है, मैच्योर हो जाना है, कोई बात नहीं। लेकिन जब ससुराल में जाके अगर उस मैच्योरिटी को ना अटेन कर पाओ, बड़ी परेशानी खड़ी हो जाती है। क्योंकि ससुराल वालों को सुघड़ चाहिए। सास ये मेहनत नहीं करेगी कि तुम्हारे बचपने माफ करके और तुम्हें मैच्योर बनाए। आदमी ये एक्सपेक्ट नहीं करेगा कि मैं गुड़िया, प्यार में दस बार गुड़िया बोल दे, पर अगर गुड़िया वाली हरकतें देखेगा तो बर्दाश्त नहीं करेगा, फिर क्रोध करेगा। भाई तुम्हारी सुंदरता देख ली, तुम्हारा डील डॉल देख लिया, गुड़िया सी लड़की मिली गुड़िया, पर अगर सचमुच घर में गुड़िया आ गई तो चार दिन में डंडे बच जाएंगे। दिमाग से गुड़िया नहीं चाहिए, हरकतों से गुड़िया नहीं चाहिए, तो मैच्योर्ड लेडी चाहिए उनको, तो एक घर गृहस्थी संभाल सके ऐसी लड़की चाहिए। आदमी को भी समझे, उसके घर के लोगों को भी समझे, हालतों को भी समझे और साथ दे। उसको तो वो लड़की चाहिए, उसको कोई डॉल म्यूजियम की डॉल नहीं चाहिए थी। हर लड़की के माँ बाप जब डोली देते हैं, भाई फूल सी लड़की, फूल सी लड़की, तो रोज क्या पानी डाले उसके ऊपर, क्या करे? लाड जो होते हैं, ईगो जो होता है, वो पेरेंट्स के घर तक चलता है, वो सह लेते हैं। जिस दिन शादी के बाद उस दहलीज को पार करो, जिंदगी का रुख बिल्कुल बदलता है, दूसरा रूप होता है। और यहीं से लड़कियां मार खाती हैं।
आप सोचते हो मैं वो मायके वाला ट्रेंड ससुराल में चला लूं, इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल। सास ससुर साथ हो तो और ही ज्यादा दिक्कत, पर केवल आदमी के संग भी रह जाओ कोई नहीं सहता। सब एक्सपेक्ट करते हैं तुमसे, तुम्हारी सोच, तुम्हारा दिल। पता है राम अवतार, शादी का वक्त इंसान का गृहस्थ आश्रम में जब वो प्रवेश करता है उसको कहते हैं राम अवतार में गया। माना राम और सीता की तरह मर्यादा पालन करना आए और इतनी त्याग भावना जीवन में आए। शुरुआती गृहस्थ की वहां से होती है। कैकई के पास सीता लड़ने नहीं गई। पूरी रामायण में कहीं नहीं लिखा सीता ने राम जी से अकेले में भी निंदा की हो कैकई की, तेरी मां तो ऐसी, तुम्हारी मां ने घर नहीं बसने दिया, तेरे बाप का स्यापा मैं पीट रही हूं, देख वन में धक्के खा रही हूं। पति से शिकायत ही नहीं करती। कमाल की स्त्री है, मुंह नहीं खोलती बिल्कुल। ये चीजें तो सीखी नहीं रामायण से किसी ने, सीरियल देख के खुश हो बैठे। पर अपना घर चलाने के लिए सती सीता जैसा दिमाग रखना पड़ेगा, बड़ा खुला दिल रखना पड़ेगा, स्वार्थ त्यागने पड़ेंगे। ऐसे नहीं गृहस्थ चलता। भले सीता का त्याग बाहर से दिख रहा है, बाहर से छोड़ के चली गई, लेकिन जितने लोगों ने घर संभाला है, किसी से भी बात करना, अगर उनके जीवन में त्याग ना होता ना, अब तक अपने मायके वापस पहुंच गई होती। पहले दिन से ही त्याग है। सास बता देती है, मैं बेटा इतने बजे रसोई में चली जाती हूँ सुबह, बातों बातों में हर सास सुना देती है, बहू को कान खड़े कर देती है, मतलब आपको इतने बजे तक किचन में प्रेजेंट होना है। कहती नहीं, तू तो बेटा आराम कर, आ भी जाएगी ना रसोई में, बेटा तू क्यों उठाई, अम्मा जी कल आप ही ने सुनाया था, कह नहीं सकती, पर चुप हो जाती है। इशारा तो यही था। पहले दूसरे दिन ही सुना देती हैं, मैं तो बेटा पांच बजे से उठ जाती हूँ, मैं तो बेटा नहा धो के साढ़े पांच रसोई में होती हूँ, तो बेटा जी साढ़े पांच तक आपको भी किचन में यस सर करना है। सीधी सीधी बात, नेक देते हैं, आओ तुम अब नंद दहेज खोलेगी, कुछ भी उठाएगी वो, त्याग।
घर में पांव रखा, भाई सास को नेक देना, इसको मां डाल के देती है पहली। त्याग, त्याग से तुम्हारे गृहस्थ आश्रम की शुरुआत होती है। अपना घर छोड़ो, दूसरे घर जाके रहो, त्याग। हम ये त्याग कर लेते हैं, पर पता है कैसे करते हैं? मन में सपने बुन के, वहां ये होगा, वहां ये होगा, और आते ही जब देखा घड़ों पानी पड़ गया, ना तो दूल्हा शाहरुख खान निकला, ना बंगला निकला पिक्चर में जैसा दिख रहा था, ना गाना गाया किसी ने, बड़ा नॉर्मल सा घर था ये तो। तो रियल लाइफ तो कुछ और ही है ना। रियल लाइफ हमसे एक्सपेक्ट करती है त्याग। रियल लाइफ हमसे एक्सपेक्ट करती है कि हम मिट के अपनी जगह बनाएं। हर लड़की को ससुराल में जाके साल दो साल तो सिर्फ मुंह बंद करके सेवा करके जगह बनानी होती है, और एक बार जगह बन गई तो सारा घर उसके इशारे चलता है। फिर ये कुंजी है। पर जिसने वो साल दो साल पैर ना जमाए, वहां काम खराब होता है। है कुछ भी नहीं, अगलों का भी प्यार है, अगले भी तुम्हें लेके आए हैं, पर जैसे तुम उम्मीदें लगाए हो अगले तुमसे उम्मीदें लगाए हैं। थोड़ा टाइम अपनी उम्मीदें कर दो किनारे, उनकी उम्मीदों को कर दो पूरा, काम बन जाता है। ज्यादा मेहनत थोड़ा है। लेकिन फिर वही बात आ गई, आप उनके फीलिंग्स को फील नहीं करते, तो मन कहता है ये बुढ़िया क्या सोचती है, नौकरानी ले आती, बहू क्यों लाई? भाई सोना भी तुझे चढ़ाया है, बेटा भी तुझे दिया, नौकरानी को थोड़ी दिया ये सब, तो उम्मीद भी तेरे से रखेगी। दिमाग में पहले ही गलत बात आती है। किसी के घर जा रहे हो, उसके संस्कार तो अपनाने पड़ेंगे, उनके घर का वे तो अपनाना पड़ेगा, लेकिन हम उन फीलिंग्स को नहीं फील कर पाते कभी-कभी। मिसअंडरस्टैंडिंग के 99% रीजंस होते हैं, हम सामने वालों को समझना ही नहीं चाहते। वो मुझे समझें ये तो मेरे अंदर पक्का रहता है। मैं भी किसी को समझूं तो मेरा मैं कहती है क्यों मैं क्यों समझूं, कर्जा देना है मैंने, अपनी बारी हम ऐसे हो जाते हैं। जहां भी बैठो सबको फील करो, सबको समझो। तुम इतने लोग आते हो, गुरु तुम सबको समझता है। कितने लोग रह रहे हैं रोज के 100, 150, 200 लोग रह रहे हो, सारी दोपहर को सब बातें करते हैं बैठ के। तो अगर समझा ना जाए गाड़ी कैसे चलेगी हमारी?
जरूरी बात है, समझना होगा, हम भी सबको समझें। अब समझने के बाद जो कदम उठाओगे उसमें गलतियां नहीं होंगी। गलतियों के पीछे हमारा अहंकार, गलतियों के पीछे हमारा स्वार्थ, गलतियों के पीछे हमारा नॉन अंडरस्टैंडिंग्स, ये हैं हमारी गलतियों के पीछे। अगर हम इन चीजों से अलर्ट हो जाएं, सच में हमारे जीवन से बहुत गलतियां खत्म हो जाएंगी। अगर सामने वाले का अहंकार का स्वभाव है तो मेरा भी तो टकराने का स्वभाव है। चलो कोई अकड़ के भी बोल रहा है, कोई बात नहीं, हम प्यार से बोल लेते हैं। कोई जरा सा डांट ही रहा है, कोई बात नहीं, हम चुप कर जाते हैं। क्या फर्क पड़ता है? सेवा से जीतते हैं, प्यार से जीतते हैं, बहुत सारी बातें करी जा सकती हैं। कहीं भी रहो, स्त्रियों के पास भगवान ने एक बहुत बड़ा गुण दिया है, किसी की भी जबान के जरिए उसके दिल में उतर जाओ। कहीं भी हो, मायके भी रहो ना, तुम्हारे भाई हैं, भाभी हैं, पिता हैं, कभी मायके भी जाओ, किसी दिन किचन में चले जाओ, बोलो आज हम बना के खिलाते हैं, देखो भाभी कितनी खुश होगी, भाई कितना खुश होगा, माता पिता कितने खुश होंगे। जिम्मेवारी ओट लो। मायके में भी तुम बर्डन नहीं लगोगे अगर तुमने वहां भी कुछ सेवा में हाथ बटा लिया। भाई आया ऑफिस से, लाओ पानी मैं देती हूं, उठ जाओ तुरंत जाओ किचन में पानी लेके आओ, तुरंत पूछो चाय बनाए, मैं बनाऊंगी चाय, बैठ के सब मिलके पिएंगे। कुछ तैयारी करके रखो। आर्ट सीखो ना, किसी का दिल जीतने का आर्ट सीखो। तुम वही अपनी रोनी सूरत, एक अपना बच्चा लाद लिया यहाँ पे और वो री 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 चल रही है दोनों की, माँ बच्चे की। वो देख मामा आ गया, वो देख फलाना हो गया, भैया मामा आ गया तो तू कुछ मामा के लिए बच्चा तो नहीं कर सकता, तू कर ले, हिल जा जरा, सेवा कर जरा, मेहनत कर। देखो ना तुम्हारे पास जरिया है। अगले को इग्नोरेंस मत शो करो, नाराजगियां मत शो करो, हर समय मुंह फुलाए मत रहो, स्माइलिंग फेस welcome करो अगले का स्माइलिंग फेस से।
हाथ से बना के खिलाओ, उसको फील होना चाहिए कि तुम्हें उसके प्रति प्यार है। लड़कियां सोचती है मायके गई तो मैं आराम करने गई हूं, ससुराल में इतना खपती नहीं हूं, तो क्या हुआ, ये भी तो तेरा अपना घर है, एक दिन करने से घिस जाओगे क्या, कितना प्यार जीतोगे। हर बार सबसे लेते हो ना, एक बार दे के भी आ जाओ किसी को, अच्छा लगेगा। राखी पे लेते हो, टीके पे लेते हो, हर त्योहार लेते हो माँ बाप से, भाइयों से, करते हैं ना सारे। किसी दिन तुम भी दिल बड़ी करो, भाई आज तेरे लिए मैं लाई हूं शर्ट, मेरा मन था, क्यों मैं सारी जिंदगी लेती रहूं, आज मेरा मन था देने का। कभी पलट के भी देखो, कभी एक पेन भी तुम किसी के लिए नहीं ले गए होंगे, अगर पसंद आ गई तो अपनी पर्स में ठूसोगे उसको, मेरे लिए अच्छी है। और अगले ने पूछ लिया फलानी दुकान से लाई हूं, ले आ, अरे निकाल के तुरंत दे दे, बोलो भैया आप यूज करो, क्या हो गया फिर, चाहिए होगा मैं और लाऊंगी। एक दिल तो बड़ी करो। सारा दिन ये अपना पेट भरने का ही चक्कर रहता है हर चीज से, लेकिन कभी करो किसी के लिए। एक एटमॉस्फेयर को चेंज करना हमारे हाथ में होता है। बदलो माहौल, बदलो, लाइट करो एटमॉस्फेयर, क्योंकि उस एटमॉस्फेयर में तुम ही भारी हो रहे हो, दूसरों को छोड़ दो, तुम्हारे अंदर भी तो भारीपन आ रहा है। एटमॉस्फेयर को लाइट करो। हमेशा एक ही टॉपिक को मत गुथे रहो, कभी हंसी मजाक की बात भी करो, कभी प्यार की बात भी करो। जब तक तुम ये आर्ट नहीं सीखोगे ना, तुम जहां रहोगे तुम भारी लगोगे दूसरों को, जहां भी चले जाओ बोझिल लगोगे। पर एक व्यक्ति देखा ऐसा होता है महफिल की भी जान, पार्टी में जब तक ना आए ना स्वाद ही नहीं आ रहा, और आ जाए। कभी भाई बहनों में कोई एक होता है, अब शादी है छोटे भाई की, वो वाली बहन नहीं आई, वो वो तू कब आ रही है, तू तू आएगी ना हम उस दिन आएंगे। क्यों? ऐसे लगता है वो आएगी पूरे घर में जान आ जाएगी, मजा आएगा रहने का। तो हम सब भी तो ऐसे बन सकते हैं ना, नहीं बन सकते? हम भी तो किसी महफिल की शान बन सकते हैं, हम भी किसी को प्यार कर सकते हैं, हम भी किसी में जान डाल सकते हैं। हम क्यों नहीं करते ऐसे काम? हमने सबकी जान निकालने का ठेका लिया है क्या? देखो, जब इंजेक्शन लगता है तब कम दर्द है, जब खून निकाला जाता है दर्द ज्यादा है। है अजीब कहानी के नहीं? जब इंजेक्शन लगाता है डॉक्टर किसी बीमारी के लिए, पेन कम होता है, एक सेकंड का दर्द होता है, चलो लग गई सुई। पर वो जब नस ढूंढ के उसने खून निचोड़ना है हमारा, बड़ा गुस्सा आता, लगता है इसको चांटा मारो, इतना दर्द कर दिया इसने मुझे। तो तुम जब किसी को दोगे तो अच्छे लगोगे, निकालोगे ना सिरिंज लगा के किसी का खून, तो अगले को गुस्सा आएगा।
हमेशा एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा रखो इर्द गिर्द, गलतियां जीरो हो जाएंगी। प्यार करने वाले की कोई गलती नहीं गिनता, प्यार करने वाले की बात का कोई बुराई नहीं मानता, प्यार करने वाला सबके दिल का राजा हो जाता है। ऐसा प्यार करो तुम्हें कोई छोड़ना ही ना चाहे। किसी मजबूरी में तुम्हें रहना भी पड़ जाए ना, मायके भी रहना पड़ जाए छह महीना साल, इतना प्यार बना के रखो भाई बहनों को फील ना हो कि ये जाए यहां से, उनको ये फील हो नहीं ये रहे हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है। वो छाती ठोक के कहें हम रखेंगे तुम्हें, हम है ना तुम्हारे लिए। इतना प्यार डालो सबके अंदर अपने प्रति, बनाओ इतना प्यार सबसे। औखा सौखा कोई वक्त आ जाए, सब खड़े हो तुम्हारे लिए, जिंदा दिल हो के, मजबूरी में नहीं। एक मजबूरी में मेरी कोई मदद करे वो मजेदार बात नहीं, पर कोई प्यार से मेरी मदद करे उसको मेरा दुख अपना दुख लग जाए। मैं इतना अपने अंदर प्यार रखूं, मैं प्यार ऐसा बना लूं सबसे, तब आएगा मजा, तब लगेगा अच्छा। तुमने देखा है हिजड़े कभी अस्पताल नहीं जाते? देखा है कभी अस्पताल में हिजड़ों को? बीमार नहीं पड़ते। दो कारण, एक तो तालियां बजाते हैं, उनका एक्वा प्रेशर हो जाता है, और दूसरा वो सबकी खुशी में खुश होते हैं। खुशियां तुम्हारे घर, उनके घर बच्चा हो भी नहीं सकता, तेरे घर हुआ वो आ आके नाचते हैं। भगवान हमेशा बताते थे अगर तुम सबकी खुशियों में खुश होगे हमेशा तुम, भगवान तुम्हें निरोग रखेगा। जो सबकी खुशी में ईर्ष्या जलन कुड़न करेगा वो खुश नहीं रह पाएगा। सबकी खुशियों में सहयोग दो, चढ़े हुए शब्द बोलो, रियलाइज कराओ सामने वाले को, हाँ मेरी वजह से आपको दिक्कत है ना, मेरी वजह से आप भी कितना, उल्टा वो बार बार शर्मिंदा होगा, नहीं नहीं आप ऐसा ना कहो। <clears throat> आप बोलोगे हाँ मैं कोई खुशी से बैठी हूं, मैं मेरी जूती ना रहे तुम्हारे घर, <coughs> तुम्हारे डायलॉग गलत है। एहसान ही नहीं मानते हो किसी का, मान लो, शब्दों से भी मान लो, अगला पंखे पे चढ़ बैठेगा। तो गलतियां यूं हैं, इनको समझो और निकालो, काम बन जाएगा। <coughs>